हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम IGNOU के Result के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, Exam के बाद में सबसे बड़ा एक क्वेश्चन रहता है कि हमारा Result कब तक आएगा। अभी IGNOU के अंदर में July Session का Exam हुआ था, July और अगस्त के महीने में Exam चल रहा था। इसके बाद में बहुत सारे बच्चों के मेरे पास कमेंट और मैसेज आ रहे थे कि सर हमारे Exam ख़त्म हुए दो महीने हो गए, अगस्त पाँच अगस्त को हमारा Exam ख़त्म हुआ और आज हमारा अट्ठाईस सितंबर है, ऑलमोस्ट दो महीने बीत गए पर अभी तक Result के रिगार्डिंग में कोई अपडेट नहीं मिला। IGNOU को हम कॉल कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, उसका भी कोई रिप्लाई नहीं आ रहा है। आप हमें बताइए कब तक Result आएगा। इस तरह से बहुत सारे बच्चों ने मुझे कॉन्टैक्ट किया। तो IGNOU में मैंने जब डायरेक्टली कॉन्टैक्ट किया तो पता चला कि जो आपका Result है वो अक्टूबर एंड तक आएगा। तो जो भी स्टूडेंट्स इसके रिगार्डिंग में परेशान हो रहे थे कि Result नहीं आया, कब तक आएगा, कैसा आएगा, तो उसको कब घबराने की ज़रूरत है नहीं। अक्टूबर के एंड तक में आपका Result अपडेट हो जाएगा। और थोड़ा लेट सेट होता है क्योंकि बहुत टाइम बाद आपका ऑफलाइन Exam हुआ है, तो ऑफलाइन वाले में थोड़ा सा दिक्कत होता है क्योंकि उसके लिए अलग से एग्जामिंग सेंटर बनाए जाते हैं जहाँ पे Exam आपके चेक होते हैं, आंसर शीट चेक होते हैं। तो उसके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है कि सारा डाटा ही इकट्ठा करना, ठीक है, उसकी जगह पे फिर बहुत तैयारी करने की ज़रूरत पड़ती है। और IGNOU का जो नॉर्मल अगर आप देखोगे तो तैंतीस लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स IGNOU के अंदर में पढ़ते हैं, तो बहुत बड़ा एरिया कवर करता है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पूरे भारत के अंदर में IGNOU के ब्रांचेस हैं और एक बार में पूरे भारत के अंदर में Exam होते हैं, तो थोड़ा सा दिक्कत रहता है। और वो ट्राई IGNOU ये करता है कि एक बार में सभी जगह के Result निकले, ठीक है, तो उसके कारण से थोड़ा सा लेट लग जाता है। तो घबराने वाली बात है नहीं, अक्टूबर के एंड तक में आपका Exam का Result आ जाएगा। और जो ये अपडेट है वो सिर्फ July Session दो हज़ार इक्कीस वाले स्टूडेंट्स के लिए है जिनका Exam अभी July और अगस्त दो हज़ार बाईस में हुआ था, ठीक है, और पाँच अगस्त तक Exam चला था, उनके रिगार्डिंग में अपडेट है। तो आप अपना बेफिक्र होकर अपने आगे की स्टडी कीजिए। अगर आप फर्स्ट ईयर में हो तो सेकेंड ईयर की तैयारी कीजिए, ठीक है, आपके टाइम से आपका Result आ जाएगा। तो सभी दोस्तों को ऑल the best और अपनी तैयारी आगे में लगे रहिए। Bye bye, take care, all the best.